सारी जी इंसान के रावब जो प्रशु पक्षी होती है उनमें भी बुद्धत नाम का कुछ होता है उतरता है ऐसा बेटा बुद्धत जो कुछ भी है वो मांगता है कि तुम बंधनों से बंधे हुए ना हो प्रशु पक्षी एक मामले में सभागेशाली होते हैं कि समाजिक बंधन उन पे ना बराबर होते हैं लेकिन एक मामले में वो बड़े अभागे होते हैं कि वो अपनी देह से आगे कभी नहीं जा सकते वो लगातार देह ही रह जाते हैं तो वो आदमी की अपेक्षा बहतर भी हैं और बदतर भी बुद्ध की अपेक्षा बदतर हैं और साधारन मानों की अपेक्षा कहीं बहतर हैं साधारन मानों के उपर दो बेडियां हैं शरीर की और समाज की बुद्ध पर कोई बेडी नहीं है पश्वों पर एक बेडी है कौन सी शरीर की तो बुद्ध की अपेक्षा जो पशु है वो बदतर है लेकिन पशु उन सब मानवों से कहीं बहतर है जिनके उपर दो बेडिया है तो मानव जन्म लेना सदा बोला गया है कि बड़े सभागी की बात होती है जितने सभागी की बात होती है उतनी दुर्भागी की बात भी होती है मानव जनम में ये संभावना तो है कि तुम समस्त बेडियों से आदाद हो जाओ लेकिन मानव जनम में फिर ये संभावना भी है कि तुम एक बेड़ी की उपर पचास और डाल लो तो तुम्हारा क्या होता है अब ये तुम जानो आदमी पैदा होना बड़े जंजट की बात है जानवर पैदा होने में कोई जंजट नहीं है कुत्ता पैदा हुआ है कुत्ता रहेगा, कुत्ता खाएगा, कुत्ता भौगेगा, प्रजनन करेगा और फिर कुटा मर जाएगा अरे बनी बनाई बनी बनाई बात है उसमें कुछ खास बदलना नहीं और आदमी के सामने दस दिशाएं है उसका कुछ भी हो सकता है उची से उची रहा भी है उसकी बुद्धों की कृष्णों की रहा भी चल सकता है वो एक तरफ तो यह रहा है कि बुद्ध हो गया कृष्ण हो गया और दूसरी तरफ यह भी हो सकता है कि अधम नीच बैशाचिक जीवन बिताए ऐसा जीवन जिससे पशु लाग गुना बहतर जीते हो बैशाचिक बेड़ी हटने से क्या अधिश्बाइब होगा मतलब जैसे पर पशुद है वो जिसकी आयू साहब तो रही है तो मतलब उसका फिर कुछ फर्दरेंस है या उसका कोई फर्दरेंस नहीं है वृत्य का फर्दरेंस है वृत्य कोई चीज थोड़ी होती है शरीर चीज है वृत्य चीज नहीं है वो वृत्य ही तो सब कुछ है आपको इदीवाल क्यों दिख रही है वृत्य है तो इदीवाल दिख रही है वो वृत्य ही तो सब कुछ है वो वृत्य ही तो दीवाल दिखाती है तो जो इस खषण है जो इस खषण है आप वो मुक्त हो जाएगा अगले शण कोई और हो गए तो वो नहीं होगा मुक्त अगर इस क्षण दिख गया कि दीवाल जूटी है तो इस क्षण जो आप हैं वो तो आजाद हो गया वो अगले क्षण कोई और आ गया तो वो नहीं है आजाद तो यहाँ तो आप फिर बने रही है वही जो आप अभी है वरना ये मत कहिए कि अभी दिख गया तो भी आजाद हो गए अभी आजाद होगा अगले पल पुना कैद हो जाएंगे हाँ आप नहीं कैद होगे कौन कैद होगा वो जो अगले पल जन्म ले रहा है तो आप तो आजाद हो गए लोग पूछते हैं कि भई ये जो इनलाइटन्मेंट होता है ये एक बार होता है ये रिवर्सिविल होता है कि होके फिर अनलाइटन्ड हो गए जिसका हुआ वो तो उसी पल आजाद हो गया पर आजाद ऐसा हुआ कि अब वो बचा ही नहीं हाँ अगले पल कोई और आ सकता है और जो अगले पल आया है उसे अगले पल पुना मुक्ति चाहिए तो ऐसा नहीं है कि आज बात समझ में आ गई तो दो साल बात भी ट्यूब लाइट जलते ही रहेगी ऐसा कुछ नहीं अगले पल आप वो नहीं है अगले पल जो है उसे पुरा मुक्ति चाहिए जो बैठे हुए है तो आप सब मुक्त हैं इसक्त यहां बुद्धों के लावा कोई नहीं है पर अगले पल क्या होगा कौन जाने एक साथ तक कर्म के लाव में थोड़ा समझे नहीं है कि मतलब ज्यूमागा है कि अगर अर्जुन को यह मारने जाए कि सामने चुकि उसे अपने दिख रहे हैं तो इसलिए उस हस्तिनापूर नहीं चाहिए उनको मार करें लेकिन अगर को यह और खड़े होते हैं तो उनको मार के फिर वो हस्तिनापूर ले सक्सा है तो जब क्रिशन बता रहे हैं तो सार्थक कर्म को किस तरह से माने कंपरिटिवली कि तुम जैसे वो भी कुछ बीशन की तरफ दोड़े है या कि तुम करूनी तो मैं करूंगा तुम इन पर चलाव की या फिर यह है कि मैं इस दिवस्ता से अपने आपको अलगता ले रहा ना मेर को यूद का कुछ है उस च्यज को निश्काम कर या सार्थक कर न में हिंसा को कैसे सही माने कूछ सुण है या हिंसा यह नहीं है कि तीर जला दिया और किसी को लग गया हिंसा बड़ी सूख्शम बात है तुझा सुद्धकर जो मेरा दीन था को डूंती जड़ा कि पतिपल हिंसा थो भी लिए पतिपल हिंसा हो यह जरूरी नहीं होता हिन्सा की बात यह जान के को बड़े स्थूल हिंसा की बात है, फिंसा वह है नहीं है जिस अर्थ में अभी हिंसा को लिया जाता है हिंसा वो चीज ही नहीं है हिंसा का अर्थ है अपने आपको कुछ मान लेना मैंने अपने आपको ये मान लिया ठीक है ये तभी तक है जब तक इसे पकड़ने वाली उंगली है या इसे रखने वाली मेज है या यह जमीन पर पड़ा हुआ है तो जब भी यह होगा इसके अलावा भी कुछ होगा ना अभी यह है और उठा है फिर यह है और मेज है फिर यह है और जमीन है उच्छाल भी दिया तो यह है और गुरुत्वा करशन है यह और हवा है और ये है और वो है जो कह रहा है कि ये है तो दो तो सदा है तो ये जैसे ही हुआ कुछ भी जैसे ही इसने कोई भी पहचान धारण करी तो इसके अलावा कोई दूसरा स्तित्व में आ गया न ये बात स्पष्ट है एक आया तो दूसरा अपने आप आ गया अब ये जब मन होता है, जब जीव होता है, तो इसका दूसरे से नाता होता है, बच्चा संसार पैदा होता है, तो उसका संसार से नाता होता है, ये तो यो भी पड़ा, इसका तो कुछ नहीं, पर बच्चे की तो डोर बंदी होती है, पहली डोर क्या होती है, सांस की, दूसर प्राण मैं कोश, तीसरी डूर क्या होती है ? मनों मैं कोश, दुनिया के बारे में तमाम तरहें का विचार। फिर और पीछे कोश है, विज्ञान मैं कोश, आनन्द मैं कोश, यह सब तमाम तरीके हैं जिससे आपका संसार से संबंध होना हुआ है. ठीक. और आप पैदा होते ह अपूर्णता की ग्रंथी के साथ, अपूर्णता की भावना के साथ, जो वृत्ती है हमारी, आप उस संबंध के माध्यम से अपने आपको पूर्ण करना जाहोगे, आप चुकि अपूर्ण हो, और आपकी इंद्रियां आपको दिखा रही है कि आपके अलावा जो कुछ है उस का नाम क्या है? संसार, इंद्रियों ने तो यही बताया ना, मैं हूँ और जो कुछ आख देखे तो संसार, तो आप अपनी अपूर्णता को किसी चीज से तो भरोगे, आप कह रहे हो मेरे अलावा जो चीज है उसका नाम है संसार, तो अपनी अपूर्णता को कहां से नाम है, तो आप अपनी अपूर्णता को कहां से पूरा करना चाहऊँगे? संसार से, जब आप संसार का उपयोग अपनी अपूर्णता को भरने के लिए करते हो, तो आपका और संसार का रिष्टा सहारद पूर्ण नहीं हो सकता है, आप संसार को या तो खतरे की तरह देख कि या मैं इससे कुछ ले लूँगा और जीवन भर आप इसी के साथ जूशते रहते हो इसी भावना के साथ चलते रहते हो यह हिंसा है आपने आपको कुछ भी मानना हिंसा हो गई क्योंकि तुम जो कफ बहुत किम चैसा करना चाहोगे अब ये बड़ी अजीब का संफर्थ इसलिए करना चाहते है क्योंकि कहीं न कहीं कि तुम्हें पता है कि अमरता सुभाव है और साथ ही पकड़ लिए तुमने हम रित्ति जो तुम्हें बता रही है कि अपूर्ण हो अब तुमने दो बातें एक साथ बोल दी अमर हूं और अपूर्ण हूं तो तुमने किसको अमर बना दिया, अपूर्णता को अमर बना दिया अपनी, तो अपूर्णता अमर हो भी जाती है, तुम मर जाते हो, अपूर्णता बची रह जाती है, बात को समझ रहे हो, हिंसा यही है, संसार से ये रिष्टा रखना, कि संसार से कुछ चीन जपट लूँ, या संसार से अपने आ कि फुलाणी जगे से कुछ हासिल कर रहा हूं, दुनिया में कुछ पा लोँ, उपलब्ध कहला हूं. मेरा जो प्रुटी बल्भ तो जब जो जी इसी चीज में रहा है कि अपूर्णता ने खतम हो जाएने कि जा ना की. यह मैं कोशिश कैसे कर रहा हूँ पूर्ण होने की कोशिश करके, मैं लगातार किसको बनाए हुए हूँ पूर्णता को, यह आम आत्मी की जिंदगी है, यह सक्की जिंदगी है आम आत्मी की है उसकी सार्थक्ता है उसकी आत्यांतिक सार्थक्ता कुछ नहीं है लेकिन विवहारिक तल पे उसकी सार्थक्ता है क्योंकि आत्यंतिक तल पे दो हो ही नहीं जब हो ही एक तो हिंसा कैसी तो इसलिए कह रहा हूं कि उसको छोड़िये विवहारिक तल पे उसकी सार्थक्ता है तो उसमें जैसे बहुत जोड़िये सी चीज़ है कि एक डिस्कुट का पैकेट भी है यह चिप्स का पैकेट भी लेता है तो यहां तो मैं इमानों कि मेरे को कुछ भी उप्लब नहीं है इसलिए मुझे खाना पड़ रहा है तो मैं इससे ले दूँ उसको बोलो कि ऐसा बनाया होता है कि इसके बिना भी मैं जी पाता है आपको पता भी नहीं है आपकी आथ में कितने ब्रैक्टिरिया प्रतिपल मर रहे हैं शेर के होने भर से हिरन मर रहा है शेर क्या करे यह इंसा नहीं है जो कुछ भी अपने लिए एक नियम बना लो जो कुछ भी तुम्हारी चेतना के प्रकाश में आता हो वहां जगत से तुरुटि का, कटुता का, कलेश का नाता मत रखो और जहां कहीं तुम्हारी चेतना का प्रकाश पहुच ही नहीं सकता जो कुछ तुमसे छुपे छुपे हुआ जा रहा है वहां तो बस प्रार्थना कर लो और माफी मांग लो कि मैं करूं क्या अब जब पूर्णतया मुक्ति मिल जाएगी शरीर से ही, सिर्फ तभी उस तल की हिंसा थमेगी, वरना वो तो नहीं थमेगी हाँ, जो कुछ तुमारी चेतना में आता हो वहां पर किसी को कश्ट मत देना किसी की हत्या मत करना हम? अब मैं क्या करूं, मैं आया हूँ, मैं इस आसन पर बैठा हूँ पक्का पता है नीचे सुक्ष्ण जीव रहे होंगे वो गए, क्या करूं आप कितना भी साफ करके पत्तियां खालो उन पर सुक्ष्ण जीव तो होते ही हैं और आप उन्हें चवा रहे हो तो मासाहार ही सभी है जिसमें फिर सर एक चीज और है जो इसा एक बार आपका बहुत पुराना शर्म ने सुना है जो भी हम खा रहे हैं उसका बन उबलीक बन तुद्वावर्ट, फिट्टी, ट्विट्टी जो चीज़े हम खा रहे हैं तो आप इसमें यह नहीं है कि तुम दूसरे जीवको बचा पाओगे या नहीं बचा पाओगे बात तुम्हारी नियत की है तथ्य तो यह है कि तुम कितनी भी कोशिश करो तुम्हारे होने भर से कोई ने कोई मरेगा और कोई ने कोई कश्ट पाएगा तुम्हारे होने भर से तुम उसको नहीं रोक सकते लेकिन नियत तो साफ रखो नियत तो ये रखो कि कोई कश्ट ना पाए मेरी वजह से और वो नियत तुम तभी रख सकते हो जब तुम अपने आप में संपूर्ण रहो क्योंकि अगर तुम अपने आप में ही बीमार या बेसहारा या बेचारगी अनभाव कर रहे हो तो तुम यह खयाल नहीं कर पाओगे कि दूसरे को कैसा लग रहा है तुम्हारी सारी चेतना जो है वो स्वकेंद्रित हो जाएगी तुम्हारे दर्द हो रहा बहुत जादा तुम्हें दूसरे के दर्द का ख्याल नहीं आएगा तुम तो अपने ही दर्द से उलजए हो तो तुम अपने आप में स्वस्थ और संपूर्ण रहो फिर तुम ये कह पाओगे कि दूसरे से कुछ चाहिए नहीं दूसरे को हानी करने से मुझे कोई प्रयोजन नहीं दूसरे को हानी तुम करते क्यों हो इसलिए तो करते हो ना कि तुम्हें लाब हो जाए दूसरे के हानी क्यों करते हो ताकि तुम्हें लाब हो जाए तुम वहाँ जीओ जहां पर और लाब अब चाहिए नहीं फिर तुम दूसरे की हानी नहीं करोगे ये अहिंसा है बागी संसार चक्र चलता रहेगा तुम कैसे भी चलोगे तुम्हारे पाउं तले सूक्ष्म जी हो तुमर ही रहे है वो संसार चक्र है लेकिन वो हिंसा नहीं है क्योंकि तुम आंतरिक रूप से संपूर्ण हो हिंसा को स्थूल रूप से देखोगे तो कभी नहीं रुक सकती हाँ जो सूक्ष्म हिंसा है वो तुम रोक सकते हो वही असली हिंसा है कृष्ण अर्जुन को स्थूल हिंसा में प्रेरित कर रहे हैं और सूक्ष्म हिंसा से बचा रहे हैं और बहुत सारे रिशिमुनी होते हैं जो स्थूल रूप से अहिंसक बनाते हैं लेकिन सूक्ष्म रूप से बड़ी हिंसाद में डाल देते हैं हुए हैं ऐसे ऐसे निता और ज्यानी और महापुरुष जिन्हों ने कहा कि आउ सब और बीज दिन का उपवास करो और अगर किसी ने बीज दिन से पहले उपवास तोड़ा तो हम कहें देते हैं हम बीज दिन का और करेंगे अभी कहने को अहिंसा सिखा रहे हैं पर इनकी अहिंसा के केंदर में हिंसा है और कृष्ण की हिंसा के केंदर में अहिंसा है वो बाहर से बड़ी निश्ठूर दिखती है वो बाहर से बहुत निश्ठूर है क्योंकि खून बहता दिख रहा है, गरदन कटती दिख रही है, और आखें परिशान हो जाती है कि ये तो घोर हिंसा है, घोर हिंसा है और तो एकनी सुक्ष्म तोरकर भी जिसमें बोद में किलाया, जिसके साथ वह सुक्ष्म नहीं है, आप भावनाओं की बात कर रहे हो, अध्यात में भावनाओं को सुक्ष्म नहीं मानते कोई भी हो, भावना कैसी भी हो, वो सूक्ष्व नहीं है, भावना तो करीब-करीब पदार्थ जितनी ही स्थूल है, पदार्थ देखके भावना नहीं उदित हो जाती, तो भावना और पदार्थ तो एक ही तलके हुए क्योंकि तुम्हारी कहानी वहां खतम हो जाती है, तुम्हें जो एक आउसर मिला था, वो तुम्हां खतम ही हो गया, तुम से बात कर रहा हूं, तुम जो इस शरीर को अपना कहते हो, तुम्हारी बात हो रही है, तुम शरीर को अपना कहते हो, तुम अपने आपको शरीर धारी, शरीर जीवी, पचास चीज़े कहते हो, देही, तो देही कहां बचा, उस समय बोध होना बहुत जरूरी है, अरे उस समय बोध होना बहुत जरूरी है, उस समय बोध होना बहुत जरूरी है, उस समय बोध आ गया तो कर क्या लोगे, उस समय त जब चेत जाओ उतना अच्छा पूर्णता के अलावा शानति कहां है पूर्णता अहिंसा है और पूर्णता शानति है अलग क्या देख रहे हैं पूर्णता ही अहिंसा है और पूर्णता ही शानति है पूर्णता नहीं है अगर तो शानत रह लोगे लगर आएगी कहीं कोई कमी है कोई खोट है तो शानत रह लोगे तो पूंड़ता ही शांति है, पूंड़ता ही अहिंसा है चार जी ओशो कि मैं अभी बुक पढ़ रहा था सुबह तो उन्होंने कहा कि जब मौन जाते तो एक जिसे नाद ये आनक जाते है, बूखता है अप उसके बारे में कुछ कमेंट कर सके ह। मौन ह्य है इसलिए नाद का नाम पूतक है भीतर की खलबली मिट जाती यह भीतर की खलबली के मिटने को कबिर नाद बोलते है रमनमोन बोलते है जि आवाज आती है आवाज नहीं आती है आवाज आ रही है तो अभी शोर है बहुत कोई अवाज आवाज नहीं अनहत नाथ सुनाने जा सकता कान में पढ़ने वाली आवाज नहीं कोई कल्पना मत करो नो सननाटे की आवाज है, तुमाहाँ कोई आवाज नहीं होती, अगर तुम आवाज सुन रहे हो तो दिमाग चल गया है तुमारा अरे भाई वो नॉइज है, बहुत तहाँ पे तरंगा, वो तुमारे कान की बात नहीं है, वहाँ पे अगर तुम कोई sensitive receptor भी लगा दोगे, तो भी बता देगा कि आवाज है, तो ऐसा नहीं कि तुमारे साथ कुछ खास हो रहा है, है यहाँ बहुत आवाज हैं, इस पे तो प्रयोग हो चुके हैं, अगर बिलकुल मौन कमरे में तुम तुम पांच मिनट दस मिनट से जादा रह नहीं सकते, क्योंकि बिलकुल जो निस्तब्धता होती है, पून निरवता, उसका तुम्हें कुछ पता नहीं है, तुम्हारे कानों ने सदा आवाजें ही सुनी है, कुछ तो वो आवाजें हैं जो तुम सुनते हो, जैसे अभी मै बोल रहा हो, तुम सुन रहो, इसके रहा हो, पचास छीपी होई आवाजें हैं, जो पचास तरफ से आ रही है, वो बहुत हलकी पड़ गई है, तो तुम्हें पता नहीं चलती है, यह रिकॉर्डिंग करते हैं, इसके बाद इसमें नॉइस करेक्शन करते हैं, अभी इसको स तो ऐसा नहीं है कि उपर से भगवान बोल रहे हैं, उधर कहीं सड़क पर ट्रक बोल रहा था, वो यह आवाज दिरे दिर हलकी होके आई है, वो ट्रक है, हिंदर देव नहीं है, जैसे इससे महल होते हो, वो ऐस लगते है कि घेर लिया उस आवाज नहीं है, तो घेर ही रख तो नात के समय की अब आज भी नहीं है तो क्या करना है, महल बना के रख लेना है पहले से और इंदार करना है कि कम मेरा ग्रेप्रवेश होगा वारी